Hello students, BSc first year की electromagnitsm की क्लास में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं ग्रेडियंट पर बेस्ड न्यूमेरिकल। प्रीवियस क्लास में हमने ग्रेडियंट पढ़ा था और उसका फॉर्मूला ड्राइव किया था। आज हम न्यूमेरिकल देखेंगे उसका, और ये फर्स्ट न्यूमेरिकल क्या बोल रहा है कि if r vector is the position vector of a point, calculate the gradient. यदि किसी बिंदु का स्थिति सदिश आर वेक्टर है तो ग्रेडियंट वन अपॉन आर का मान ज्ञात करना है। जब भी भी क्वेश्चन आ जाए ना तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए ग्रेडियंट का फॉर्मूला क्या होता है। ग्रेडियंट फाई मैंने आपको बताया था किसके इक्वल होता है, डेल्टा फाई के इक्वल होता है। मैं एक क्वेश्चन बताऊंगा ना, आप दस क्वेश्चन कर सकते हो उसके जैसे। ग्रेडियंट फाई किसके इक्वल होता है हमारे पास, डेल्टा फाई के। डेल्टा जो होता है हमारे पास वो क्या होता है, I cap del upon del x होता है, J cap del upon del y होता है, plus K cap del upon del Z होता है। ठीक है, ये बातें पता होनी चाहिए। अभी हमें ग्रेडियंट वन अपॉन आर की वैल्यू निकालनी है, यानी फाई की वैल्यू क्या होती है, वन अपॉन आर है यहाँ पर, तो ग्रेडियंट क्या होगा, वन अपॉन आर निकालना है हमें, और डेल्टा क्या आएगा, वन अपॉन आर आ जाएगा। अब हमें इसकी तो वैल्यू फाइंड आउट करनी है, आर एच एस सोल्व कर लेते हैं। डेल्टा की वैल्यू क्या होती है ये बताया मैंने आपको, I cap del upon del x, J cap del upon del y plus K cap del upon del Z, और वन अपॉन आर को मैं लिख सकता हूँ आर की पावर माइनस वन लिख सकता हूँ। अब इसको हम अंदर मल्टीप्लाई कर लें तो I cap del upon del x क्या होगा, आर की पावर माइनस वन, फिर J cap del upon del y R की पावर माइनस वन, फिर K cap del upon del Z R की पावर माइनस वन। ये क्या आ गया सर? इस चैप्टर में, इस यूनिट में ध्यान रखना, आर वेक्टर जो होता है ना वो X I cap plus Y J cap plus Z क्या होता है, के कैप होता है। यानी कि आर जो है वो किसका फंक्शन है, एक्स वाई और जेड का। मतलब आर का हम किस किस के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन कर सकते हैं, अवकलन कर सकते हैं एक्स वाई और जेड के फॉर्म में। एक्स के रिस्पेक्ट में भी, वाई के रिस्पेक्ट में भी और जेड के रिस्पेक्ट में भी करो तो देखो क्या होगा, आई कैप इंटू फॉर्म अवकलन या डिफ्रेंशिएशन करो, x की पावर n से करोगे, माइनस r की power n minus one two हो जाएगा। फिर r का x के रिस्पेक्ट में भी होगा, del r upon del x होगा, प्लस क्या होगा, j cap होगा, इंटू r की पावर क्या है, माइनस वन, क्या होगा, r की power minus two, del r upon del y होगा, प्लस क्या होगा, के कैप होगा, इंटू are की पावर एन का एन, आर की पावर एन माइनस टू, और डेल आर अपॉन क्या होगा, डेल जेड होगा। अब हमें ये चीजें भी हटानी होगी। ये आ रहा है sir del r upon del x, del r upon del y और del r upon del z आ रहा है, इनको कैसे हटाएँगे? तो पूरी यूनिट में ध्यान रखना, डेल्टा ये होता है, आर वेक्टर ये होता है, आर एक्स वाई जेड का फंक्शन होता है, आर का एक्स के, वाई के और जेड के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन हो सकता है, अवकलन हो सकता है। इसका पहले मैग्नीट्यूड निकालो, परिमाण निकालो। परिमाण या मैग्नीट्यूड क्या होगा, आर किसके इक्वल होगा, रूट आई कैप का जो कोफिशिएंट या गुणांक होता है उसका स्क्वायर, जे कैप का जो कोफिशिएंट या गुणांक होता है उसका स्क्वायर, और के कैप का जो कोफिशिएंट या गुणांक होता है उसका स्क्वायर। यहाँ से आर स्क्वायर की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, x square plus y square plus z square आएगी। इसका आर का एक्स वाई जेड तीनों के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन हो सकता है, अवकलन हो सकता है। तो हम डिफरेंशिएट करते हैं इसको with respect to x. X के रिस्पेक्ट में इसका अवकलन करते हैं, क्या आएगा, टू आर, और आर का एक्स के रिस्पेक्ट में del r upon del x हो जाएगा, del r upon del x, और एक्स स्क्वायर का होगा टू एक्स, वाई और जेड का जीरो हो जाएगा क्योंकि एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं। टू से टू क्या हो जाएगा cancel, del r upon del x की वैल्यू क्या आएगी हमारे पास, एक्स अपॉन are आ जाएगी। Del r upon del x की वैल्यू क्या मिलेगी हमें, एक्स अपॉन are मिल जाएगी। अब आप ऐसे ही इस इक्वेशन का y के रिस्पेक्ट में जब डिफरेंशिएशन करोगे, अवकलन करोगे, तो del r upon del y किसके इक्वल आएगा हमारे पास, y upon are के, और del r upon del z किसके इक्वल आएगा, z upon are के। पूरी यूनिट में, पूरी यूनिट में electromagnitsm में ये बात आपको ध्यान में रखनी है। आएगा भैया, आएगा, काम में आएगा ये पूरी यूनिट में, है ना। रख देते हैं अब वैल्यू, देखो ये हो जाएगा i cap into minus minus, चलो बाहर ले ना सर, देखो माइनस बाहर लिया, आर की पावर कितनी बनी? माइनस टू, ये क्या हो गया? I cap, del R upon del x की वैल्यू एक्स अपॉन क्या हो जाएगा? आर, फिर ये माइनस बाहर, आर की पावर माइनस टू, ये क्या होगा? J cap, del R upon del y की वैल्यू क्या होगी? वाई अपॉन आर, फिर माइनस होगा हमारे पास, आर की पावर कितनी होगी? माइनस टू, इसको हम क्या लिख सकते हैं? <coughs> के कैप, और del R upon del Z की वैल्यू क्या लिखेंगे हम? जेड अपॉन आर लिख देंगे। ठीक है, बना लेंगे, बिल्कुल बना लेंगे। अब इसको हम सोल्व कर सकते हैं। देखो minus i cap x upon r की पावर माइनस टू को नीचे ले जाओ, आर की पावर टू प्लस की हो जाएगी और एक ये है आर की power three minus y j cap, r की पावर कितनी होगी? Three minus z k cap, r की पावर माइनस टू है नीचे आएगी, आर की पावर थ्री बन जाएगी। माइनस कॉमन ले लेता हूं मैं और आर क्यूब भी कॉमन ले लेता हूं, minus one upon r cube common ले लेता हूं, तो यहां से बनेगा एक्स आई कैप प्लस यहां से बचेगा वाई जे कैप और जेड के कैप। और इस चीज को हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, बताया था, तो माइनस आर वेक्टर अपॉन क्या आ जाएगा, आर क्यूब आ जाएगा। इस तरीके से ऐसे क्वेश्चन हम इजीली क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। अभी तो क्वेश्चनों की स्टार्टिंग है भाई साहब, बहुत सारे क्वेश्चन हम ऐसे सॉल्व करने वाले हैं। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन लिखता हूं, फिर हम उसको सॉल्व करने वालेंगे यहाँ पे। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर मैंने लिखा है ताकि टाइम बच जाए, है ना, कि prove that the position vector r vector equals to x i cap plus y j cap plus z k cap दे रखा है और उसके लिए प्रूव करना है डेल्टा एल एन आर। ये क्या सर आ गया, किसके इक्वल आना चाहिए, r vector upon r square के। तो एक बात मेरी ध्यान से सुनना, ये जो क्वेश्चन है ये ग्रेडियंट का है, कैसे पता लगेगा, हमने पढ़ा है ग्रेडियंट जो फाई होता है ना, फाई का किसके साथ मल्टीप्लिकेशन, डेल्टा के साथ। देखो सीधा सीधा मल्टीप्लाई है, कैसे मल्टीप्लाई है, सीधा delta phi, delta L N R, L N R क्या है, फाई है, यानी हमें कुल मिलाकर ग्रेडियंट ही निकालना होता है। क्या निकालना होता है, ग्रेडियंट ही निकालना होता है। तो देखो डेल्टा और फाई की जगह क्या है, एल एन आर, और यही बस यहां से स्टेप लिख के दिए, यहां की बजाय यहां से दिखाई दी है, यानी ये किसके इक्वल है, ऐसे भी दे सकता था ये L N R, delta L N R. L N क्या होता है, नेचुरल लॉग होता है। एल एन का मतलब क्या होता है, नेचुरल लॉग होता है, सिंपल सीधा कुछ नहीं। अब इसको वैसे ही सोल्व कर दो। देखो इसको सोल्व करना अभी अभी मैंने बताया था, डेल्टा की जो वैल्यू होती है I cap del upon del x, j cap del upon del y, k cap del upon del z होती है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे I cap del upon del x, j cap del upon del y plus k cap del upon del z, और यहाँ आ जाएगा हमारे पास क्या, एल एन आर आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा। क्या करेंगे हम तीनों से मल्टीप्लाई कर देंगे, I cap del upon del x L N R से मल्टीप्लाई कर दिया, J cap del upon del y L N R से मल्टीप्लाई कर दिया, plus K cap del upon del Z और एल एन आर से मल्टीप्लाई कर दिया। अब आपको सीधा सिंपल क्या करना है, डिफ्रेंशिएशन करना है, अवकलन करना है। कैसे करेंगे सर, लॉग का क्या होता है वन अपॉन are, तो यहाँ भी क्या होगा वन अपॉन are होगा, और आर का x के रिस्पेक्ट में करोगे तो डेल आर अपॉन क्या आ जाएगा, डेल एक्स आ जाएगा। बिल्कुल सर ये तो बहुत इजी हो गया। प्लस जे कैप आ रहा है, जे कैप लिख देंगे, एल एन आर का क्या होगा वन अपॉन are होगा, और आर का वाई के रिस्पेक्ट में del r upon del y हो जाएगा। एल एन आर का जेड के रिस्पेक्ट में करोगे वन अपॉन are, log का वन अपॉन are, और जेड के रिस्पेक्ट में करेंगे तो क्या होगा del r upon del z आएगा। अब आगे क्या करें, इनको हटाओ पहले आप। कैसे हटाते हैं, तो एक बात अभी मैंने बताया था, क्वेश्चन में भी गिवन है, आर वेक्टर क्या होता है, X I cap Y J cap plus Z K cap. इसका परिमाण निकालना सीख जाओ। रूट आई कैप का जो कोफिशिएंट है गुणांक है उसका स्क्वायर, जे कैप का जो कोफिशिएंट है गुणांक है उसका स्क्वायर, के कैप का जो होता है R square equals to X square plus Y square plus क्या बन जाएगा जेड स्क्वायर। एक्स का साथ डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो क्या होगा two R del R upon del x होगा। एक्स स्क्वायर का क्या होगा टू एक्स, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, del r upon del x की value same concept x upon r होती है। Del r upon del y, इस पूरी इक्वेशन का वाई के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करो, अवकलन करो। Del r upon del y किसके इक्वल आएगा वाई अपॉन are के, और del r upon del z किसके इक्वल आएगा हमारे पास जेड अपॉन are के इक्वल आ जाएगा। अब क्या करें, इसमें सारी वैल्यू रख देते हैं। देखो I cap into one upon r, del r upon del x की वैल्यू क्या होती है x upon r, j cap one upon r, del r upon del y की value y upon r, k cap one upon r, del r upon del z की वैल्यू जेड अपॉन are.
क्या कॉमन आ रहा है सब में से? One upon R square R into R R into R into R square common आ रहा है। क्या बनेगा? एक्स आई कैप बनेगा, वाई जे कैप बनेगा और जेड के कैप बनेगा। इसको हम क्या लिख सकते हैं? क्वेश्चन में ही है, पूरी यूनिट में ध्यान रख लेना। आर वेक्टर या आर सदिश क्या है? एक्स आई कैप है, वाई जे कैप है और जेड के कैप है। तो इसकी जगह हम क्या लिखेंगे? आर वेक्टर अपॉन नीचे क्या आ जाएगा हमारे पास? आर स्क्वायर आ जाएगा। ये हमारे पास क्या हो जाएगा? इसका सॉल्यूशन हो जाएगा। क्लियर है? तो देखो सारी चीज़ें हम करेंगे, एक एक कॉन्सेप्ट भी हम इसमें पढ़ने वाले हैं क्लास में। हमने बहुत बढ़िया एक कॉन्सेप्ट निकाला है ऑनलाइन का। ऑफलाइन भी अगर कोई करना चाहता है तो कर सकता है। बाकी ऑफलाइन का कॉन्सेप्ट है कि जो आप जैसे ऑफलाइन में अगर फिजिक्स विजिक्स की कोचिंग करते हो तो लगभग पाँच हज़ार के करीब पड़ती है, पाँच हज़ार से ज़्यादा की पड़ती है। हम ऑफलाइन ऑनलाइन में केवल हज़ार रुपये में पूरी फिजिक्स पढ़ाने वाले हैं बीएससी फर्स्ट ईयर की। ऐसे ही मैथ भी पढ़ोगे आप पाँच हज़ार से ज़्यादा, फाइव थाउजेंड से ज़्यादा, कहीं भी पूछ के देख लेना। और सारी की सारी हमारे पास एक्सपीरियंस फैकल्टी। अरे भाई मैथ और फिजिक्स तो हम ही पढ़ाने वाले हैं, ग्यारह दस साल हो गए हमें पढ़ाते पढ़ाते। तो ये बात ध्यान रखनी है, हज़ार रुपए में, वन थाउजेंड में, इतने कम में हम पूरी फिजिक्स पढ़ा देंगे। आप देखना फर्स्ट ईयर में जुड़ोगे, सेकेंड ईयर, फाइनल ईयर में पढ़ोगे, यहीं पढ़ोगे। ऑफलाइन अगर फिर भी करना चाहते हो तो करो आराम से, दिक्कत नहीं। ऑनलाइन में ये है कि आपको सारा कॉन्सेप्ट मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा, मैथ में भी मिल जाएगा, केमिस्ट्री में मिल जाएगा, बहुत फ़ायदा होता है उससे, बहुत फ़ायदा होता है। ठीक है, तो एक क्वेश्चन और लेते हैं हम। देखो, सिद्ध करो कि, सिद्ध करो कि नियत सदिश ए के लिए, नियत सदिश ए के लिए prove that, prove that for constant vector A vector. और इसके लिए हमें क्या प्रूव करना है? Delta A dot R vector की जो वैल्यू है ना, वो ए वेक्टर के क्या आनी चाहिए? इक्वल आनी चाहिए। ये हमें थोड़ा सा क्या करना है? प्रूव करना है। कैसे करोगे भाई? अरे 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 देखो, सबसे पहले एल एच एस ले लो। जो टर्म जहां पर जितनी बड़ी दिखाई देना उसको आपको सोल्व करना है। ये बड़ी टर्म है, बड़ी से छोटी बनाना आसान होता है।
A vector dot R vector. अब मेरे को ये बताओ, ये डेल्टा तो चलो बाहर रहने दो, इसे सोल्व कर सकते हैं। हमेशा सोल्व इस साइड से सोल्व करना स्टार्ट करो। पहले आर वेक्टर का ए वेक्टर के साथ डॉट प्रोडक्ट अदिश गुणक है, ओ पढ़ा था खूब, मैथ में भी पढ़ा था हमने, फिजिक्स में भी पढ़ा था। क्या होता है ए वेक्टर? सर होता है ए वेक्टर जो होता है उसके तीन कंपोनेंट होते हैं, तीन घटक होते हैं, A X I cap, A Y J cap और A Z K cap. A X, A Y, A Z नियत है, कांस्टेंट है, इनका डिफरेंशिएशन अवकलन नहीं होगा। आर वेक्टर क्या होता है? X I cap plus Y J cap plus Z K cap होता है। तो ए वेक्टर की जगह हम लिख देंगे, ये सारी जगह वैलिड होता है, खूब पढ़ा है। किसी भी वेक्टर के किसी भी सदिश के तीन कंपोनेंट होते हैं, तीन घटक होते हैं, ध्यान से सुनना, तीन वेक्टर होते हैं, तीन कंपोनेंट होते हैं। और इस ए वेक्टर को हम लिख सकते हैं A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap होगा। और डॉट आर वेक्टर क्या होता है? X I cap plus Y J cap plus Z K cap होता है। फिर यहाँ पर इसको हम सोल्व करें, और सर डॉट प्रोडक्ट आ गया, कैसे सोल्व करते हैं? आई कैप को हमेशा किससे मल्टीप्लाई करते हैं? आई कैप से। डॉट का मतलब आई कैप से आई कैप होता है। I cap dot I cap आपने पढ़ा होगा वन होता है, J cap dot J cap भी वन होता है और के कैप डॉट के कैप भी वन होता है। तो आई कैप को आई कैप से करो तो क्या होगा? ए एक्स इंटू क्या एक्स होगा। जे कैप को जे कैप से करोगे तो J cap dot J cap एक होगा, तो ए वाई किससे मल्टीप्लाई होगा? वाई से। के कैप को के कैप से मल्टीप्लाई करो, K cap dot K cap one होता है, ए जेड इंटू जेड हो जाएगा। अभी हमें प्रूव तो ए वेक्टर करना है सर, ए वेक्टर करना है, तो इसके लिए क्या करो, इस डेल्टा की वैल्यू रखो, क्या होती है? I cap del upon del X, J cap del upon del Y, K cap del upon del Z होती है। और ये है A X into X plus A Y into Y plus A Z into Z होती है। क्या करो, तीनों को मल्टीप्लाई कर लो, I cap del upon del X, ये पूरा इससे मल्टीप्लाई होगा, A X into X plus A Y into Y plus A Z into Z, J cap del upon del Y, इससे पूरे को वाई से मल्टीप्लाई करो, A X into X plus A Y into Y plus A Z into Z होगा, plus K cap del upon del Z होगा, इसको इससे मल्टीप्लाई करो, A X into X plus A Y into Y plus A Z into क्या हो जाएगा, जेड हो जाएगा।
अब यहाँ पर क्या आ गया, आई कैप हो गया। X के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन अवकलन है, y और g तो जीरो तो वैसे ही हो जाएंगे जीरो, y वाला और z वाला का डिफरेंशिएशन तो जीरो होगा अवकलन, x वाले का होगा केवल ए एक्स तो भैया कांस्टेंट है तो x का होगा x का x के रिस्पेक्ट में वन, a नियत सदिश है, कांस्टेंट वेक्टर है, यानी ए एक्स, ए वाई और ए जेड की वैल्यू फिक्स रहेगी, इनका डिफरेंशिएशन या अवकलन नहीं होगा, ये कांस्टेंट की तरह व्यवहार करेंगे। तो आई कैप ए एक्स आ जाएगा और x का x के रिस्पेक्ट में वन, y का जीरो, z का जीरो, प्लस क्या होगा, जे कैप आएगा, x का जीरो केवल y वाले का होगा, ए वाई तो कांस्टेंट है एज it is रख दो, और y का y के रिस्पेक्ट में वन हो जाएगा, बाकी z और x तो मतलब ही नहीं है, प्लस के कैप होगा, z का डिफरेंस, z के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन अवकलन है, x और y का तो जीरो होगा, z के रिस्पेक्ट में z का करोगे, z का z के रिस्पेक्ट में होता है वन, केवल ए जेड बच जाएगा। और ये क्या होता है, ये यही कहानी है, यानी किसके इक्वल है ये, ए वेक्टर के इक्वल है। इस तरीके से हम इसको क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो आज की क्लास के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम और डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चन और, अ, कॉन्सेप्ट लेकर आएंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you.